सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट contract यूनियन ने शिमला जल प्रबंधन निगम कार्यालय के बाहर अपनी मांगों को लेकर आज धरना प्रदर्शन किया है। सीटू के बैनर तले प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों ने कहा कि वो अपनी मांगों को लेकर लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन उनकी मांगों को अनदेखा किया गया है। यूनियन के अध्यक्ष पंकज शर्मा ने बताया कि सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुसार समान काम का समान वेतन दिए जाने और वेतन में वृद्धि करने और हर महीने की सात तारीख को वेतन दिए जाने की मांगों को लेकर ये प्रदर्शन किया गया है। उन्होंने कहा कि पावर प्लांट टनल में कर्मचारियों को काफी मुश्किल परिस्थितियों में काम करना पड़ता है, जिससे उनके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर पड़ रहा है। पंकज शर्मा ने कहा कि जल्द ही उनकी मांगों को माना जाना चाहिए, नहीं तो आंदोलन को और तेज किया जाएगा।
आज ये जो धरना प्रदर्शन शिमला जल प्रबंधन निगम लिमिटेड के बाहर चल रहा है, इसकी, इसमें हमारी सोलह से सतारह मांगे हैं, जिसमें मुख्यतः जो मांगे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है, समान काम का समान वेतन, उस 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 डिमांड को लेकर भी हम आज पहुँचे हैं। अभी हमारी अगर कोई बातचीत यहाँ पर होती है तो जो भी निर्णय अंदर से मतलब जो पदाधिकारी लेंगे, जब तक अगर कोई निर्णय निकल जाता है तो हम उसके बाद इसको ख़त्म करेंगे, नहीं तो आगे की लंबी लड़ाई लड़ेंगे।